नमस्कार शाम के साड़े चार बज चुके हैं, आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूँ चुत्रात्रपाथी दोस्त के साथ कदमताल ड्रागन की नीन हराम जी हाँ, मॉस्को में आज हंदुस्तान के जवानों जें जो कदमताल किया, वो रूस के साथ दोस्ती का एक एहम चैप्टर है चीन इसे देख कर परिशान हो उठा होगा, उसे भारत रूस की दोस्ती पर भी जलन हो रही होगी आपको दिखाते हैं कि कैसे चीन की घेराबंदी शुरू हो चुकी है, जिसमें उसे कभी भी नहीं मिलेगी खाम्याबी देख ले चीन, हिंदुस्तान का दम, रूस में भारत का स्वागत देख ले मौस्को की जबीन पर हिंदुस्तान की शान देख ले भारतिय सेना की ये धमक देख ले रूसी फाइटर प्लेन आसमान से सलामी दे रहे थे, तो भारतिय जवान भी अपने होसले का परीज़े दे रहे थे मौस्को में भारतिय जवानों की गदमताल का जोश चीन ने महसूस किया होगा चीन को समझ में आ गया होगा कि उसकी गुस्ताक्यों की खबर के बीच भारतिय जवानों का जोश कितना हाई है मौका था नाजी जर्मनी पर सोबियत संग की जीत के पिचतर में विक्टी ड्रेप परेड का जहां भारतिय सेना के तीनों अंगों के पिचतर सदस्तिय दल ने हिस्सा लिया और दुनिया को उस विश्व इद में भारतिय जवानों की शहादत को सलाम किया भारत और रूस की दोस्ती का ये सिर्फ संकेत भर है इसे देख कर चीन की बेशैनी ज़रूर बढ़ी होगी जब से रक्षामंद्री राजनास सेंग मौस्को पहुँचे हैं चीन चिन चिनतित है लेकिन चीन सुनले कि रूस और भारत की दोस्ती कितनी एहम है मासको में मेरी विजिट कोविट पैंडेमिक के बार इंडिया के किसी भी आप्षियल डेलेगेशन की पहली ये फारेंड विजिट है ये हमारे खास दोस्ती का एक यह प्रमान है पैंडेमिक की इस तभी कटनाईयों की बार बावजू हमारे पाइलेटल रेलेशन्स डिफरेंट लेबिल कर बने हुए है दोस्ती की एहमियत समझते हुए रूस के डिप्टी पीम यूरी बोरिसोब खुद होटल पहुशे और राजनास सिंग से मिले अन्य दूसरे नेताओं से भी मुलाकात हुई जिसमें रूस ने भारत को S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम जल्द देने का भरूसा दिया है दोनों ही देशों के बीच ये 5 मिलिन डॉलर का सौधा अक्टूबर 2018 में हुआ था पिशले साल ही भारत 40,000 करोड का भुकतान कर चुका है सौधे के तहत रूस भारत को 5 S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम देगा सुखोई 30 MKI, MIG-29, T-90 टेंक के पार्ट्स की जल्द सप्लाई पर भी जोर है अमारी डिसकसन काफी पास्टिब और पॉड़क्टिव रही है मुझे भरूसा दिलाए गया है कि आन्गोईं कांट्रेक्ट को मेंटेन किया जाएगा और ना कि अबल मेंटेन किया जाएगा बलकि उनको और तेजी से कम समय में उड़ा भी किया जाएगा यह भी फरूसा दिलाए गया है चीन के रक्षा मंतरी वईव फेंग हे भी मौसकों में हैं इन सब के बीच चीनी प्रपगेंडा को उच्छालने वाले गलोबन टाइम्स ने अफवा फेला दी कि भारत और चीन के रक्षा मंतरी आपस में मुलाकात करेंगे लेकिन बिना वक्त गवाए भारत ने उन दावों को खारिश कर दिया साफ हो गया कि राजनास सिंग की चीनी रक्षा मंतरी से फिलहाल कोई मुलाकात नहीं होगी रक्षा मंतरी के मौसकों दोरे पर ही चीन ने एक और प्रपगेंडा चला उसने अपील की किस नाजुक हालत में रूस भारत से हत्यारों की डील नहीं करे लेकिन वो भूल गया कि दोनों देशों की दोस्ती धोके बाजी की नहीं विश्वास की बुनियाद पर मजबूत हुई है रूस ने चीन को ठेंगा दिखा दिया एक दिन पहले भी रूस ने चीन को बड़ा चटका दिया जब उसने भारत चीन के विवाद में दखल देने से इंकार कर दिया साथ ही UNSC में भारत की अस्थाई सदस्था का समर्थन भी करने का फैसला किया गीता मोहन दिल्ली आज तक भारत जितना सतर्क है उतनी ही ये कोशश है कि LAC पर शांती कायम हो सके इसके लिए तमाम मुमकिन कदम भी उठाय जा रहे हैं आज कोटनेते किस्तर पर भी बात चीत हुई है इस बीच सेना प्रमुक नर्वणे ने आज लद्दाग दौरे के दूसरे दिन जवानों की होसला आपजाई की अभी तो चीन में सिर्फ कबूला है कि वो अपने जवानों को पीशे हटाएगा लेकिन कब तक लद्दाख में जो ताजा हालात हैं इस बात क्यों रिशारा कर रहे हैं कि अभी उस पर अमल होना बागी है 22 जून की बादचीत के बाद भी चीन ने अभी ऐसी कोई पहल शुरू नहीं की है लद्दाख में उड़ते लडाकू इमान अभी भी चीन को आगाह कर रहे हैं आस्मान में ये जहाज गरज रहे हैं ताकि दुश्मन अपनी धोखे वाली फितरत को दोहराने की गलती ना करें शांती की पहल के बीच सेना मुस्तैद है खुद आर्मी चीप पुर्वी लद्दाख में जवानाओ के होसलाब साही कर रहे हैं सेना प्रमुख आज अपने दोरे के दूसरे दिन कई फारवर्वर्ड पोस्ट पर पहुँचे 15 जून की ज़ड़त में चीनी सेना को सबग सिखाने वाले कई जवानों को उनकी बाहदरी के लिए प्रशास्ति पत्र भी सौपा वहां सेना की तैयारियों का जायजा लिया मंगलवार को उन्होंने चीनी जड़त में जख्मी जवानों से मुलाकात कर उनकी होसला अफजाई भी की सेना ध्यक्ष का लदाख आना और उस पर ये भी निर्णाय करना कि वो आगे फारवर्ड पोस्ट तक जाएंगे ये बहुत बड़ा संदेश है दुश्मन के लिए चीन के लिए लेकिन फारवर्ड एरियाज पर जाकर जिस तरीके से उन्होंने होसला अफजाई की है उन सेनिकों की जिस तरीके से प्रशंसा की है उन सेनिकों की जो डट कर खड़े रहे चीनियों के खिलाफ उन्हें आगे बढ़ने नहीं दिया भारत की इंच भर भूमी लेने नहीं दी बहुत बड़ा संदेश है हर एक सेनिक के लिए जो इस समय माभारती की रक्षा के लिए तैनात है भारत विवाद खत्म करने की राह में कोई रोडा नहीं छोड़ना चाहता उसी पहल का हिस्सा है कि लेसी पर जवानों की मुस्तेदी बनी है तो दूसरी ओर कोर कमांडर अस्तर की बातचीत के बाद अब उटनीतिक पहल भी तेज हो गई है दोनों देशों में आज जुएंट सेक्रेटरी स्तर की वर्चुल बैठक हुई है इसमें भारत की ओर से विदेश मंत्राले की जुएंट सेक्रेटरी नवीन श्रिवास्तब ने हिसा लिया तो चीन विदेश मंत्रा लेके डिपार्टमेंट आफ वांडरी एंड ओसन अफेर्स के डीजी शामिल हुए। 15 जून को चीनी सेना के हमले में 20 जवानों की शहादत हो गई थी। उसके बाद खुद चीन ने बाचीत की पहल की। भारत ने भी उस पर भरोसा जता आया। अब कोशिश है कि तनाव को खत्म करने के लिए हर उस्तर पर चीन को घुटनों के बल लाए जाए। दिल्ली से कीता मोहन और लद्दाल से श्वेता सिंके साथ आज तक में रोग। शक की गुंजाईश लगातार बनी हुई है। जीन जो कहता है वो करता नहीं। जो बताता है वो जूट का पुलिंदा होता है। जो दिखाता है वो प्रॉपगेंडा होता है। क्योंकि वो चीन है उसकी बुनियाद जूट पड़िकी है। जल और साजिश उसकी फितरत का एहम हिस्सा है। वो क्या कहेगा क्या करेगा कोई नहीं जानता। तभी तो भारत यकीन करने से हिचकचा रहा है। खत्रा तो हमेशा है क्योंकि वो चीन है। लद्दाक से चीन की सेना को पीछे हटने के लिए कई दौर की बात हुई। लेकिन नतीजा शूनी रहा। अब 22 जून को सेना के कमांडर अस्तर की बाचीत में फिर चीन ने वादा किया है। उसने माना है कि वो अपनी सेना को पांच मई से पहले वाले सिती में फेजेगा। L.A.C. पर चीन अपने सैनिकों का जमाबडा कम करेगा। सेना अधिकारियों की बैठक में भारत ने चीन को खरी-खरी बाद बता दी कि L.A.C. पर हमने टकराओ के स्थिती में गोली ना चलाने की नीती बदल दी है। और जरूरत के हिसाब से अपने इलाके में सड़क का निर्मान करते रहेंगे। चीन के साथ कमांडर अस्तर की हुई बादचीत का ये सार था लेकिन क्या हिंदुस्तान को चीन पर भरोसा करना चाहिए। क्या चीन अपने पीशे हटने के फैसले पर अमल करेगा। इतिहास के पन्ने गवाही देते हैं कि चीन की नियत में खोट है। वो पहले समझोते पर हामी भरता है, बाद में मुकर जाता है। समझोते की इज़त करना तो चीन जानता ही नहीं। बादचीत की कदर करता तो वो लद्दाक में ऐसे हालात पैदा नहीं होने देता। पांच मई को बड़ी संख्या में चीनी सेना के जवानों ने भारत के जवानों के साथ धक्का मुक्की की। जड़ब की थी, कटीले तारों वाले डंडों से हमला किया था, पत्थरों से वार किया था, तब से लद्दाक में चीन अशानती का प्रियाय बन चुगा है। इस मुद्दे को सुलजाने के लिए भारत ने कई बार पहल की, चीन आगे भी आया, डिफेंस लेबल पर कई दौर की बाचीत हुई, लेकिन 6 जून को चीनी साइट मौल्डो में पहली बार कोर कमांडर अस्तर की वारता हुई, बुद्दा था कि शानती पूर्ण तरीके से बिवाद को सुलजा कर आगे बढ़ा जाये, लेकिन नतीजा क्या निकला, चीनी सेना ने गलवान में जो कायरता पूर्ण कारवाई की, वो बेहशर मनाख है, इस घटना के बाद भारत में सक्त रुक अपनाया, तो चीन की हेकड़ी गुम हो गई, फिर वो बाचीत का राग को लेकर बाचीत हुई हिंदुस्तान के कोर कमांडर लेफ निकलान हरिंदर और उनके चैनीज काउंटर पार्ट जो वेस्टन टिबद के कमांडर है, ये बाचीत 11 गेंटे चली, इस बाचीत के दोरन में हिंदुस्तान ने साफ़तोर पे कहा है कि चैनों को पीछे रटना प पुश्किल है, लेकिन शांती का पक्षिदर रहा भारत फिर से भरोसा कर रहा है ताकि बिवाद को खत्म किया जा सके, अभिशेक भल्ला के साथ मंजीस सिंग नेगी दिल्ली आज तक